क्या आप मोतियों से बने जेवर खरीदने की सोच रहे हैं या मोतियों से बना कुछ आपको पारिवारिक विरासत के रूप में प्राप्त हुआ है आप कुछ आसान से परीक्षण कर मिंटों में ये पता कर सकते हैं कि मोतियों से बनी जो चीज आपके पास है वो असली है या नकली एक बार अगर आप देख के या चुके मोति के असली या नकली होने के लक्षणों को समझने लगेंगे तो आपको कभी भी असली समझ के नकली मोती से बने गहने खरीद लेने का डर नहीं सताएगा. मोती को ध्यान से देख कर किये जाने वाले परीक्षन. एक पूरी तरह से गोल और बिना किसी दागधब्बे या अन्यतरुटी वाले असली मोती एक तरह से दुरलब ही होते हैं. असली मोतीों में दागधब्बे या अन्यप्रकार की विकृती होना सामान्य बात है. असली मोतीों की बाहरी सत्हें भी उन मोतीों के अलग-अलग भा प्रकाश को अलग-अलग तरह से प्रतिभिंबित कर सकती हैं, नतली मोती अक्सर उम्मीद से भी ज्यादा पूर्ण होते हैं, वे पूरे गोल होते हैं, उनकी सथों के हर भाग में एक समान चमक होती हैं, और उन पर कोई निशान नहीं होता, हाला कि पूर्ण रूप से गोल अ अगर आपको कोई ऐसा निकलेस दिखे जिसमें सिर्फ एक समान, पूर्नत, गोल, असली मोतियों का प्रयोग हुआ हो, तो पूरी संभावना बनती है कि वो नकली मोतियों का निकलेस है. दो मोति की आभाही इसे खूबसूरत बनाती है, अच्छी क्वालिटी के मोतियों को जब प्रकाश की किरने चूती हैं, तब उनसे तेज, शुद्ध आभा निकलती है, जो उन्हें प्रदीप्त कर देती हैं. अगर आप ध्यान से देखें, तो आप मोति की सतह पर अपना प्रतिबिम भी देख सकेंगे, इस परीक्षन से जुरी एक समस्या ये है कि कुछ कम गुनवत्ता वाले मोतिफी के, किसी खड़िया के जैसी चमक वाले होते हैं, और वे नकली मोतियों से मिलते जुलते लग सकत हैं, इसलिए इस लेख में दिये दूसरे परीक्षनों द्वारा मोतियों को जाचने के बाद ही किसी निशकर्ष पर पहुँचें, तीन अच्छी क्वालिटी के मोतियों की कीमत अकसर उनके ओवर्टोन के आधार पर लगाई जाती है, वह छुपा हुआ रंग जो किसी असल मोती पर प्रकाश की किरण के पढ़ने पर वह थोड़ा रंगीन सा लगे, तो पूरी संभावना है कि वह असली है गुलाबी, या हाथी दांत जैसा रंग सफेद मोतियों के दो ऐसे ओवर्टोन हैं, जिनको सबसे ज्यादा पसंद किया जाता है, लेकिन इनके अलावा भी क तरह के रंग संभव हैं, खास कर घहरे रंग के मोतियों के लिए तरहत रहके ओवर्टोन हो सकते हैं चार जो मोती किसी लड़ी में पिरोए गए होते हैं या किसी नेकलेस में लगाए गए होते हैं उनमें धागा डालने के लिए छेद बनाए गए होते हैं आप किसी मोती के ऐसे छेद को ध्यान से देखें तो आप ये जान सकते हैं कि वो असली है या नकली आगे वो खास चीज बताई गई हैं जिन पर आपको ध्यान देना है छेद के आसपास के किनारे सही आकार प्रकार के होने चाहिए असली मोतियों में ड्रिल होल के आसपास के किनारे पैने होते हैं जैसे किसी खोखले सिलिंडर में होते हैं ज्यादातर नकली मोतियों में ड्रिल होल के आसपास के कि प्रदुरे या गोल होते हैं, लेकिन अगर असली मोती लंबे समय से इस्तिमाल किये जा रहे हों, तो उनमें भी ड्रिल होल के आसपास के किनारे गोल हो सकते हैं, नकली मोती पूर्ण रूप से बेलनाकार होने की बजाय सतह पर बाहर की तरफ जुके हुए से प्रतीत हो सकते ह पांच असली मोतियों में करीब करीब हमेशा एक स्पष्ट बाहरी सतह होती है जबकि नकली मोतियों में पतली कृत्रिम बाहरी परत हो सकती है या फिर कई बार कोई भी परत नहीं होती अगर आपके मोती में ड्रिल होल हो तो किसी मैगनीफाइन ग्लास से आप मोती के अंदर सामान्यत असली मोतियों में आप एक स्पष्ट रेखा देखेंगे जो बाहरी सतह को केंद्र मोती का अंदरूनी भाग से अलग कर रही होगी ऐसी ही और जानकारी के लिए हमारा चैनल रखनभाग्य सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाए तकी आप कोई भी अपडेट बिलकुल भी मिस ना कर पाए